मारास में पिछले कुछ दिनों से लगातार बारिश देखने को मिल रही है बारिश से जहां गर्मी से राहत मिली है तो वही अधिक हो रही बारिश ने लोगों की परिशानी भी बढ़ा दी है पिछले दिनों से जहां सड़के पाने से लवालब हो गई है तो पानी जमा होने से सड़कों पर जाम भी देखने को मिल रहा है अधिक बारिश होने से पूरे के कोटवा इलाके में बारिश की वज़ा से एक सोसाइटी की केंपट की दिवार शुकवा देर रात करीब देर बजे नजदी की जुग्यों पर गिर गई हाथसे में 15 लोगों की मौत हो गई इन में 9 पुरिश, 2 महिलाए और 4 बच्चे शामिल है तीन लोगों को बचा लिया गया मलबे में कुछ लोगों की फसे होने की आशंका है रैस्क्यू के लिए NDRF की टीम मौके पर है पुलिस और NDRF की टीम ने बताये की बड़ा तलाब मज़िद शेत्र में हाथसे वाली जंगा जुग्यों निखले इलाके में है सोसाइटी के कैंपस की दिवार उपरी हिस्से में थी बारिश की वज़ा से 50 कुछ लंबी दिवार नीचे की मिट्टी धसने से ढह गए और जुग्यों पर गिर गए पुड़े के जिलादी कारी नवल की शोर रांक ने बिंटर्स की खिलाब केस दच करने का आदेश दिया वोके पर मौझूद लोगों की माने तो बारिश से दिवार गिनने के धमाची की वज़े से नेल खुली बिंटिंग में रहने वाले यूवक का कहना था कि देर राद देर दो बचे के बीच एक तेज आवाज सुनाई दी शिर्की से जांक कर देखा तो नीचे कमपाउंड से दिवार तूपी हुई थी भाग चान नीचे पहुचा तो उसे एक महीला शिर्कती हुई नजर आई इस बीच कुछ और लोग आ गए ये बाद सोसाइटी के तींचा लोगों के साथ बचाव कारे शुरू किया इस हाथ से में पार्टी में खड़ी कारे भी शतिग्रस थी